नमस्कार, capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर महाराष्ट्र की राजनीति से सामने आ रही है, जहां शरद पवार ने रिटायरमेंट का संकेत दे दिया है। उन्होंने अपने एक बयान में कहा है कि मैं अब कोई भी चुनाव नहीं लड़ूंगा, चौदह बार चुनाव लड़ चुका हूं और अब कितनी बार चुनाव लड़ूं। उन्होंने कहा कि आगे बाकी पीढ़ियों को मौका मिलना चाहिए, मैं अब काफी काम कर चुका हूं, अब मैं समाज के लिए काम करूंगा। तो महाराष्ट्र में विधानसभा के चुनाव होने हैं और चुनाव से पहले शरद पवार का ये बड़ा बयान महाराष्ट्र की राजनीति में हलचल पैदा करने वाला है। इस पे तमाम बड़ी अपडेट के साथ मेरे साथ जुड़े हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. ये बयान क्या समझा जाए कि वाकई में शरद पवार ने अब रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया है?
देखिए, रिटायरमेंट का ऐलान तो कभी न कभी करना ही होता है। 80 प्लस वैसे भी नेताओं को पब्लिक लाइफ से बाहर हो जाना चाहिए। शरीर काम नहीं देता, आपकी इंद्रियां जो है वो काम नहीं करती, बोलने का कुछ बोल देते हैं कुछ। देखिए खड़गे साहब ने कैसा राहुल गांधी के खटाखट राजनीति के ऊपर ही ऐसा बयान दिया कि पूरी की पूरी पार्टी जो है वो फंस गई। खैर, बहुत बड़े नेता हिंदुस्तान की राजनीति में इनको याद किया जाएगा कि किस तरीके से राजनीति में पलटना, झूठ, धूर्तता और गेम करना, ये बहुत बड़े खिलाड़ी शरद पवार के ऐसे राजनीतिज्ञ जो है, माने he is an institution in himself. सीधी सीधी राजनीति की नहीं, बैकडोर राजनीति के ये महारी महारथी। अब इन्होंने क्या किया, आज इन्होंने कह दिया कि हम अब चुनाव नहीं लड़ेंगे, एक तरह से संन्यास। अब अगली पीढ़ी कहाँ थे ये? ये Baramati में थे। Baramati इनकी कर्म भूमि है। Baramati से ही ये बार बार, चार बार ये चुन करके आए, मुख्यमंत्री बने महाराष्ट्र के। और वहां वो ये कह रहे हैं कि Baramati ने मुझे इतना सब कुछ दिया, लेकिन मैं ये भी कहना चाहता हूं कि अजीत पवार ने भी Baramati के लिए बहुत सारा काम किया। अब देखिए, ये टेंशन बढ़ाने वाली बात है। चुनाव की दृष्टि से शरद पवार का यह बयान uddhav thackeray और कांग्रेस पार्टी के लिए कोई बहुत बड़े सदमे से कम नहीं है। कारण यह है कि आप युद्ध के मुहाने पे हैं। चुनाव प्रचार के दौरान अगर आपका कमांडर इन चीफ ही कहता है कि मुझे अब इस युद्ध से कुछ कहीं लेने, लेना देना नहीं, मैं तो बस यहां आया हूं नए जनरेशन को कमान देने के लिए, तो नए जनरेशन को कमान देने के बजाय आप ये कह रहे हो कि Baramati और इस इलाके में अजीत पवार ने बड़ा अच्छा काम किया।
ये तो वो वाली बात हो गई कि शरद पवार ने अजीत पवार के लिए वोट मांग लिया।
यस, यही बहुत बड़ी दिक्कत है, क्योंकि वोटर्स शरद पवार को नाम के नाम पे जो वोट करेंगे वो जितना शरद पवार के प्रति उनकी श्रद्धा है उतनी ही श्रद्धा अजित पवार के लिए भी है। अब जब शरद पवार स्वयं कह रहे हैं कि मैं अब नहीं, मेरा इनिंग पूरा हो गया, अब मैं रिटायर्ड हो रहा हूं, मैं अब समाज सेवा करूंगा, राजनीति से मेरा कोई रिश्ता नहीं रहेगा, तो जो इनके समर्थक हैं वो तो यही बोलेंगे कि अब आगे तो राजनीति तो अजित दादा करेंगे, तो अजीत दादा के साथ ही चले। ये तो कैंपेन करके चले आए अजित पवार का। वो ये जो एमवीए है उनके लिए महाराष्ट्र के अंदर शरद पवार का ये बयान देना, ये तो प्रॉपर उनके ये जो गन्ना का क्षेत्र है जहां ये लोग बहुत इंतजाम से बैठे हुए थे कि लोकसभा के दौरान जिस तरीके से हमें इस इलाके में बढ़त मिली थी, उस बढ़त के आधार पर ही तो ये लोग उछल कूद कर रहे थे। लेकिन अब जाकर के वहां आपने ये कह दिया कि मैं अब नहीं हूं, अब अजित पवार ही देखे, तो ये तो एक बहुत बड़ा सदमा, एक बहुत बड़ा झटका। और मैं आपको बता दूं, इस बयान के फौरन बाद कांग्रेस पार्टी की तरफ से, uddhav thackeray की तरफ से ये बयान, ये फोन कर करके सब इनसे विनती कर रहे होंगे कि आप जाकर के ये कहिए कि नहीं हो तो मैं इमोशनल होकर के मैंने बोल दिया, मेरा राजनीति से संन्यास लेने का कोई इरादा नहीं है। ये दबाव इनके ऊपर रहेगा कि वो बोलेंगे। लेकिन जैसा मैंने कहा कि ये चाचा भतीजा कब क्या करेंगे ये तो कोई नहीं जानता, शायद इनको भी नहीं मालूम है। कई सारे लोग ये कह रहे थे कि ये जो डिवीजन हुआ, ये डिवीजन ये दरअसल शरद पवार के दिमाग की ही उपज है कि आधे उधर चले जाओ, आधे इधर चले जाओ, दोनों साइड अपनी उपस्थिति मेंटेन करो, अगले बार जब चुनाव होगा जिसकी सरकार बनेगी उधर चाचा भतीजा दोनों सब साथ में उधर चले जाएंगे। ये बड़े बड़े पत्रकार और वैसे लोग जो शरद पवार के नजदीक रहते हैं उनका ये बयान है। अब ये जब इस तरह के बयान अगर आप दोगे कि Baramati में और इस इलाके में अजीत पवार ने बहुत अच्छा काम किया है, तो इसका मतलब तो आप कुछ हिंट कर रहे हो या आप हिंट दे रहे हो। फिर एक और कहानी आप देखिए, अजीत पवार क्या कहते हैं। अजीत पवार ये कहते हैं कि वो जो रात के अंधेरे में हमने जो शपथ ली थी बीजेपी के साथ मिलकर के, वो दरअसल शरद पवार को बता करके शरद पवार की सहमति से हमने वो जाकर के हमने शपथ ली थी। आप ये आपको याद होगा कि जब ये शिवसेना और ये सारे लोगों को तो ये सारी चीजें ये बताता है कि कोई बहुत बड़ा उलटफेर एमवी के।
लेकिन रिटायरमेंट को लेकर अजित पवार कई बार बयान दे चुके हैं। वो बार-बार कहते हैं कि शरद पवार की उम्र अब काफी ज्यादा हो गई है, अब वो काम नहीं कर सकते, सेहत का भी वो हवाला देते थे। वो बार-बार शरद पवार को लेकर पूछते थे कि कब रिटायर होंगे, लेकिन उस पर शरद पवार कहते थे कि ना मैं थका हूं, ना मेरी जितनी भी उम्र हो जाएगा मैं काम करूंगा। लेकिन अब रिटायरमेंट का जो उन्होंने संकेत दिया है, ये अजीत पवार के लिए कितना बड़ा संकेत?
देखिए, अब मुझे लग रहा है कि ये आपने सही याद दिलाया, बीच में उन्होंने एक बार ये कहा था कि मैं अब रिटायरमेंट लेने जा रहा हूं, लेकिन वो रिटायरमेंट लेने की बात उन्होंने कह दी और अपनी पार्टी के अंदर कह दिया। पार्टी के सारे लीडर्स जो है वो रोने धोने लग गए थे पूरा जो है कि नहीं आप मत जाइए, आप मत जाइए। सारे लोग ये कहे कि नहीं नहीं नहीं, बिना शरद पवार के कुछ नहीं होगा। और उसके बाद पार्टी भी टूटी, फिर अलग भी हुए, ये सारी चीजें। उस समय वो बताया ये जा रहा था कि भतीजे को ही चेकमेट करने के लिए कि आप रिटायरमेंट रिटायरमेंट की बात करते हो, लो मैं घोषणा कर देता हूं कि मैं रिटायर हो रहा हूं, देख लो तुम्हारी क्या हैसियत है, हमारी क्या हैसियत है। तो ये राजनीति में कोई किसी का होता नहीं है, लेकिन शरद पवार ऐसे चतुर चालाक राजनेता हैं कि वो बिना किसी बैक ऑफ द माइंड को बड़े प्लान के तहत ये इस तरह का बयान ये नहीं, ये कोई रणनीति के तहत ही किया गया है।
तो इस बार भी क्या कोई रणनीति है?
अब ऐसी रणनीति तो साफ-साफ नजर आ रहा है कि भाई अंदर खाने क्या इन्होंने प्लान कर रखा है वो तो भगवान जाने, लेकिन इस बयान से नुकसान सबसे ज्यादा अगर किसी को होगा तो वो कांग्रेस पार्टी और उद्धव ठाकरे को होगा, क्योंकि अब इस इलाके में जो NCP का वोट बैंक है, जो इक्वली शरद पवार को भी अजित पवार को भी अपना लीडर मानता है, वो अगर ये सुनेगा कि भाई शरद पवार ने ये कहा है कि अब हम राजनीति से हम संन्यास लेने जा रहे हैं, तो ये अजीत पवार के लिए बहुत बड़ा आशीर्वाद हो जाएगा। और अजीत पवार के लोग अब इलाके में घूम घूम के जाकर के ये कहेंगे कि भाई अब तो शरद पवार तो इस चुनाव के बाद जो रिटायर कर रहे हैं, डेढ़ साल बचा। उन्होंने पूरी डिजाइन से बताया कि मेरा अब लोकसभा में नहीं लड़ूंगा और मेरा आखिरी Rajya Sabha में जो मैं हूं वो डेढ़ साल और बा-, बाकी है, उसके बाद मैं फिर लोकसभा भी नहीं जाऊंगा, समाज की सेवा करूंगा। तो ये तो शरद अजीत पवार के लोग अब जाकर के कहेंगे कि अब तो खत्म, शरद पवार खत्म, अब तो अजीत दादा ही बचे हुए हैं। तो ये जो NCP का पूरा वोट बैंक जो है वो अजीत पवार की तरफ मुड़ेगा इस तरह के बयान से।
मतलब जो बचे कुछ लोग हैं शरद पवार के पास, जितने भी विधायक हैं, वो अब अजीत के साथ आ जाएंगे।
बिल्कुल, और ऐसा भी हो सकता है कि उन्होंने ये बयान इसलिए दिया हो क्योंकि जहां जहां वो जा रहे होंगे, क्योंकि Baramati में उन्होंने भ-, अजीत पवार के भतीजे को ही लड़वा दिया, परिवार में ही झगड़ा चल रहा है, शायद उनको फीडबैक मिला हो कि भाई पिछली बार आपके नाम पे तो वोट मिल गया सुप्रिया सुले को, लेकिन इस बार जो है लोग अजीत पवार के साथ ज्यादा हैं, तो उसके लिए भी ये इस तरह का ये बयान दे सकते हैं। लेकिन जो कुछ भी हो, इस बयान को अगर आप किसी भी एंगल से अगर आप देखने की कोशिश करें, या हर एंगल से ये एमवीए के लिए, महाविकास अघाड़ी के लिए, उद्धव ठाकरे के लिए, कांग्रेस पार्टी के लिए एक बहुत बड़ा सेटबैक है। और अगर ये अपने बयान से रिट्रैक्ट नहीं करते हैं तो आप ये समझिए कि NCP का एक बहुत बड़ा चंक जो पिछले चुनाव तक, लोकसभा के चुनाव तक वो शरद पवार के साथ था, वो शिफ्ट होकर के वो अजित पवार के पास चला जाएगा।
लेकिन अभी तक कोई प्रतिक्रिया नहीं आएगी, क्या उम्मीद की जाए, क्या रिएक्शन है?
देखिए, रिएक्शन तो बिल्कुल होगा, लोग स्वागत करेंगे, अजित पवार जाकर के मिलकर के आएंगे कि दादा आप मत जाओ, ये मत करो ये। लेकिन जो राजनीति में एक बार आपसे मिसफायर आपने कर दिया, ये जो कहते हैं ना कि कमान से छूटा हुआ तीर वो वापस लौट के नहीं आता है, तो शरद पवार ने तो तीर चला दिया है और निशाने पे कांग्रेस पार्टी और उद्धव ठाकरे आ गए हैं।
धन्यवाद सर अपडेट के लिए। तो महाराष्ट्र में विधानसभा के चुनाव होने हैं, जिसको लेकर जबरदस्त तैयारियां चल रही हैं, पर चुनाव से पहले शरद पवार का बयान राजनीतिक भूचाल पैदा करने वाला है, क्योंकि शरद पवार ने अपने एक बयान में रिटायरमेंट लेने के संकेत दे दिए हैं और ये बयान उद्धव ठाकरे और कांग्रेस पार्टी के लिए बहुत बड़ा झटका है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, capital TV.